असलम अलेकम फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं यूटिव चैनल आज मैं आपको एक बहुत ही दिल्चस्प और सबक आमोज कहानी सुनाऊंगी ये कहानी दो बक्रियों के बारे में हैं जो एक दुसरे की मदद करती हैं एक दवा का जिकर है एक चोटा सा गाउं था गाउं बहुत ही खुबसूरत और हरा भरा था गाउं की बीच में एक नदी बहती थी नदी के आसपास हरी भरी घहास थी बक्रियों रोजाना नदी के किनारे जाती और मज़े मज़े से वो घहास खाती नदी के ऊपर एक दरख्ट गिर गया था और वो दरख्ट एक पुल का काम करता था जिससे बकरिया नदी के किनारे पे एक जगा से दूसरी जगा आ जा सकती थी एक बकरी काली और एक भुरे रंगी थी एक दिन भुरी बक्री ने सोचा क्यों न मैं नदी के उस तरफ जाओं और वहां जाके हरी हरी खास खाओं इस तरह बड़ा ही मज़ा आएगा इसी तरह से काली बक्री ने भी सोचा कि मैं भी नदी के दूसरी तरफ जाकर खास खाती हूँ बहुत मज़ा आएगा यह सोच कर दोनों बकरियां चल दी और पुल के उपर आकर खड़ी हो गई दोनों ने सोचा कि हम दोनों तो एक साथ पुल पार नहीं कर सकते इसलिए कुछ करना पड़ेगा दोनों बकरियां सोच में पढ़ गई और सोचने लगी कि इस मुश्किल से कैसे निकला जाए इतने में भूरी बकरी के जहन में एक ख्याल आया और वो बोली अरे बहन इस तरह तो हम दोनों गठ्थे पुल पार नहीं कर सकते हैं ऐसा करते हैं कि मैं बैठ जाती हूँ आप मेरे उपर से गुज़र जाना यह सुनते ही काली बकरी ने कुछ सोचा और वो खुद बैठ गई और उसने भूरी बकरी से कहा कि मैं बैठ गई हूँ ऐसा करो कि तुम मेरे उपर से गुज़र के पुल पार कर लो यह सुनकर भुरी बक्री नधी में से काली बक्री की उपर अपने पाउ रखे और वहां से गुजर कर नधी के उस पार चली गई और काली बक्री भी उठकर फोरण से नधी के दूसरे पार चली गई इस तरह दोनों बक्रीयों ने एक दूसरी की मदद करके बहाइर किसी मुश्किल के पुल पार कर लिया भूरी बकरी ने काली बकरी का शुक्रिया अदा किया और बोला कि मुझे बहुत खुशी हुई कि तुमने मेरी मदद की काली बकरी ने भी भूरी बकरी का बहुत शुक्रिया अदा किया और कहा अगर हम दोनों एक दूसरी की मदद नहीं करते और मिल चल कर काम नहीं करते तो हम पुलपार नहीं कर सकते थे तो दोस्तो इस कहाने से हमें ये सबक मिलता है कि हमें हर मुश्किल वक्त में एक दूसरी की बात सुननी और समझनी चाहिए और मिल जोल कर काम करना चाहिए और हमेशा एक दूसरी की मदद करनी चाहिए ताके कल को कोई हमारी मदद भी कर सके और इसलाम भी हमें यही दर्स देता है कि एक दूसरी की मदद करते रहें I really hope you have liked this video Thank you for watching this video For more interesting and moral stories Please like, subscribe and share my channel See you in the next video Until then, Allah Hafiz